सफलता की खुशी मनाना अच्छा है, पर उससे ज़रूरी है कि अपनी असफलता से सीख लेना। इसी विचार के साथ मैं प्रिया आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज की करंट अफेयर की क्लास में वीडियो शुरू करने से पहले से लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। करते हैं हमारे प्रीवियस डे के क्वेश्चन से। हमारा क्वेश्चन था, who is the current attorney general of India? Bharat के वर्तमान महान्यायवादी कौन है? हमारे ऑप्शन है के के वेणुगोपाल, तुषार मेहता, मनोज मुकुंद नरवाने, विपिन रावत। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए के के वेणुगोपाल। भारत के पंद्रहवें और वर्तमान महान्यायवादी के के वेणुगोपाल हैं। उन्हें 2020 में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद द्वारा फिर से नियुक्त किया गया था। उन्हें पहली बार 30 जून 2017 को इस पद पर नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। India's first grain ATM has been set up in which among the following cities? Bharat का पहला ग्रेन एटीएम निम्नलिखित में से किस शहर में स्थापित किया गया है? हमारे ऑप्शन है गुरुग्राम, दिल्ली, पुणे, बेंगलुरु। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन ए गुरुग्राम। हरियाणा सरकार ने 14 जुलाई 2021 को घोषणा की कि भारत का पहला अनाज एटीएम यानी अन्नपूर्ति गुरुग्राम के फारूक नगर में एक पायलट परियोजना के रूप में स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। When is World Youth Skill Day observe? विश्व युवा कौशल दिवस कब मनाया जाता है? हमारे ऑप्शन है जुलाई फोर्टीन्थ, जुलाई फिफ्टींथ, जुलाई सिक्सटीन्थ, जुलाई सेवनटीन्थ। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन बी जुलाई फिफ्टींथ। विश्व युवा कौशल दिवस हर साल 15 जुलाई को युवा लोगों में उद्यमिता, अक्षय काम और रोजगार के कौशल के रणनीतिक महत्व को जश्न मनाने के लिए मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which High Court will become the first one in India to allow public viewing of proceedings? कौन सा उच्च न्यायालय कार्यवाही को सार्वजनिक रूप से देखने की अनुमति देने वाला भारत का पहला उच्च न्यायालय बन जाएगा? हमारे ऑप्शन है Delhi High Court, Bombay High Court, Madras High Court, Gujarat High Court. तो इसका सही ऑप्शन है option D Gujarat High Court. Gujarat उच्च न्यायालय वर्चुअल मोड के माध्यम से कार्यवाही को सार्वजनिक रूप से देखने की अनुमति देने वाला देश का पहला उच्च न्यायालय बनने के लिए तैयार है। उच्च न्यायालय ने घोषणा की है कि वह 17 जुलाई 2021 से सभी इच्छुक पीठों के अदालती कार्यवाही को लाइव स्ट्रीमिंग शुरू करेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which state chief minister has launched An electric bike taxi scheme. किस राज्य के मुख्यमंत्री ने इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना शुरू की? हमारे ऑप्शन है मध्य प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, उड़ीसा। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन सी कर्नाटक। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने 14 जुलाई 2021 को बेंगलुरु में इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी योजना शुरू की। यह योजना पर्यावरण के अनुकूल है और इसका उद्देश्य स्वरोजगार पैदा करना और सार्वजनिक परिवहन और दैनिक यात्रियों के बीच एक सेतु के रूप में काम करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which state's chief minister disbursed Rs 385 crore to 26 lakh registered construction worker? किस राज्य के मुख्यमंत्री ने 26 लाख पंजीकृत निर्माण श्रमिक को तीन सौ पचासी करोड़ रुपए का वितरण किया? हमारे ऑप्शन है राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उड़ीसा। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी उड़ीसा। उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी ने 15 जुलाई 2021 को राज्य के 26 लाख पंजीकृत निर्माण श्रमिकों को तीन सौ पचासी करोड़ रुपए की कोविड सहायता वितरित की। पहल के तहत राज्य के प्रत्येक पंजीकृत निर्माण श्रमिक को सीधे उनके खाते में पंद्रह सौ रुपये मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which state UT got its first real-time air monitoring station on July 14, 2021? 14 जुलाई 2021 को किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश को अपना पहला real time air monitoring station मिला? हमारे ऑप्शन है लद्दाख, चंडीगढ़, जम्मू एंड कश्मीर, पुडुचेरी। तो इसका सही ऑप्शन है option C Jammu and Kashmir. 14 जुलाई को अध्यक्ष सुरेश चुंग द्वारा श्रीनगर के राजबाग में जम्मू कश्मीर प्रदूषण नियंत्रण समिति मुख्यालय में पहली बार सतत परिवेशी वायु गुणवत्ता निगरानी स्टेशन के उद्घाटन के साथ जम्मू और कश्मीर को अपना पहला वास्तविक समय वायु गुणवत्ता निगरानी स्टेशन मिल गया। 2021 प्रणाली अत्यधिक परिष्कृत उपकरण का एक टुकड़ा है जो एक विशेष क्षेत्र के वास्तविक वायु गुणवत्ता डेटा देता है। M two point five, N O X N S S O X, ozone जैसे प्रमुख पैरामीटर जो उस क्षेत्र के वायु गुणवत्ता निर्धारित करते हैं उसके बारे में। आज के क्वेश्चन ऑफ द डे को जो है PM Narendra Modi has recently inaugurated the International Cooperation and Convention Centre Rudraksh in which city? PM Narendra Modi ने हाल ही में किस शहर में International Cooperation and Convention Centre Rudraksh का उद्घाटन किया है? हमारे ऑप्शन है अहमदाबाद, वाराणसी, कोलकाता, देहरादून। तो इसमें से जो भी ऑप्शन आपको सही लग रहे हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और जिन्होंने प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर सही दिया, वेल डन, कीप डूइंग, ऐसे ही आंसर देते रहिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर दें। Thank you.